इस्टुएंट्स इशु अपने कम्परेट कर लिया अब बारी है इसके सेकंड चेप्टर पढ़ने की Issue & Redaction of Deventure डेवेंचर क्या होता है यह श्येयर से कितना डिफ्टरेंट करता है और इसके कितने टाइप्स होते हैं इन सब चीजों के बारे में मैं आज किस क्लास में आपको बताने वाला हूं सबसे पहले तो यह समझ दीजे डिजे डिवेंचर होता क्या है देखिए जब कंपनी शेयर इश्यू करती है इसका मतलब कंपनी अपने शेयर होल्डर्स बढ़ा रही है कंपनी अपने मेंबर्स बाटना चाहते हैं तो ऐसे में दो तरीका है या तो बो पार्टिकुलर किसी इंस्टिट्यूशन से या ने की बैंक से या भी फाइनसल इस्टिट्यूट से लोन ले लेंकि लोन लेने से होता क्या कि बड़ा अमांट होता है अगर बैंक से लोन लोंगे तो बैंक का पॉब्लिक के भी पॉब्लिक में इशू किया जाता है बस डिफरेंस यह कि शेड़ी करने पड़नर्शिप दिया जाता है जब कि डिवन्चर इशू किया जाता है यह ऐसल लोन होता है कि भाई हमसे डियू लेए लो आप हमें पैसा दे लो बदले में हम आपको एक फिक्स अमांड में इंटेस्ट पे करेंगे और दुस्री सबसे खास बात यह है कि एक फिक्स टाइम के बाद रिटरन ही कर देंगे ये डिवेंचर होता है, कि डिवेंचर एक long term loan होता है, ये ठीक बैसा ही है, जैसे bank से loan लिया जाता है, लेकि वरक बस इतना है, bank केबल एक bank ही पैसे देता है, यहाँ पर public, बहुत सारे public मिलके थोड़े थोड़ा contribute company को करती है, बदले भी उनको डिवेंचर का certificate मिल जाता है, त rating बढ़ने का मतलब होता है, कि डिवेंचर बढ़ आया हुआ है, डिवेर से, और डिवेर का मतलब होता है, to borrow, बारो का मतलब होता है, हिंदी बे बोलते हैं, इसको क्या करना, उधार लेना, यूं कहें, कर्ज लेना, दूसरे लेना, लोन लेना, तो ऐसे में डिवेंचर एक रिटन इंस्ट्रुमेंट है, एक अनॉलिजमेंट है, अडेप्ट अंडर दा कॉमन सील अफ कंपनी, कंपनी की कॉमन सील में, कि यहां पर जब पबलिक से लोन लिया जा रहा है, उनकी प्रॉपर एक सर्टिफिकर दिया जाता है, कि भई, आपको आप इतना डिवेंचर मिल दिया, इट कंसेंट अ कॉंट्रेक्ट, इट कंटेंज अ कॉंट्रेक्ट फॉर रिपेमेंट, इसमें प्रॉपर भी में पैसा कब रिटन करना है, वो लिखा रहता है, और प्रिंसिपल आप्टरा स्पेसिफिक पिरिएड अप टाइम की कि कितने समय के बाद प्रिएड अट क्योंकि जब डिवेंचर इशू किया जाता है, उसी से पहले 10% डिवेंचर है या 9% डिवेंचर है, यह प्रॉपर वे में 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 मेंशन होता है, तो डिवेंचर के आगे जो पर्सेंड लगाया जाता है, इसका मतला होता है उस डिवेंचर के ऊपर उतना ही रेट अब एंग्रिमेंट में इनकी कॉंटेक्ट में लिखावा रहता है और यह इंट्रेस्ट या तो हाफिलि पाइमेंट होता है यलो या तो या ओली पामिद फोता है कि कॉंटेक्ट में किया लिखा हुआ कि साफ फिर सोथे कमपनी के अग्रि मेंट हो तो withdraw to the section 2 point number 30 of the company act 2013 deventure include deventure inventory bonds and any the securities of a company whether constituting a charge on the assets of the company or not deventure में वो सब कुछ include करता है जब company किसी से बारो करती है चाहे वो deventure inventory के रूप में हो चाहे वो bond के रूप में हो वैदर उसके बादले में उन्होंने कोई security रखा हूँ या नहीं रखा हूँ लेकिन अगर आज आता है अब बात आती बॉंड क्या होता है डिवेंचर को समझ लिया बॉंड आज के टाइम में बॉंड और डिवेंचर दोनों ही सेम चीज है बट बॉंड इस आज पी एक तरह का डेITT है बंड की बतले में यहां बशन की पसे लिया जाता है तिलिए लेकिन पहले environment करती थी चुक्त करते हैं लेकिन आज के time में बिसीपेलिए जो सेमी government है को भी करते हैं लेकिन आज के टाइम में चाहे हम की बात करते हैं चाहे बात करते हैं दोनों ایک ही the vein सेใ banco में लिया जाता है दोनों एक तरीका टर्म का एख इन्स्ट्रूमेंट वता है जिसके ते आपनी क्या करती है बारो करती है उद्धाल लेती है संजमा आगे डिवेंचर क्या होता है थोड़ासा और आगे बढ़ते हैं now the types of डिवेंचर के types को डिवेंचर के टाइपस को डिवेंचर की विंचर एक long term debt है डिवेंचर पर एक fixed rate of interest दिया जाता है और डिवेंचर में clearly mention होता है कि उसका repayment का होगा वो period clearly mention होता है ठीक है अब हमें यह पता होना होगा डिवेंचर जब issue किया जाता है उसके types भी होते हैं कि बिल्कुल डिवेंचर की basically कई सारे types होते हैं उसको अलग-अलग basis में बाटा गया है सबसे पहला basis है यहां पर from the point of view of security security की बेस पर क्या किसी basic security क्या आप लोन लेंगे तो बैंक बाले कहते हैं ठीक आपको लोन देंगे बदले में security दो लेकिन company आपसे लोन ले रही है तो company क्या आपको को security दे रही है तो इस security के बेस पे डिवेंचर को दो क्याटिकिन बाटा गया है एक है security venture दूसरा होता है unsecured यह नेक डिवेंचर सेक्योर डिवेंचर इस डिवेंचर वियर आच चार्ग इस क्रेटेड ऑन दा एसेट्स ऑफ दा company for a purpose of payment in case of default यह बुल्स डिवेंचर होता है जिसके ऊपर company particular assets को collateral रखती है assets को as a security रखती है कि by chance company default हो जाती है company अगर payment करने में फिल हो जाती है उनकी वास proper पैसे नहीं हो पाते हैं तो उस case में जो उसकी security assets होता है उसको बेच के उसके थूरू उस payment को rip के वसूल किया जाएगा इसको secured debenture के नाव से जाना था है इसका बदलब particular debenture के बदले में particular assets को उसके पीछे as a security रखा जाता है ठीक है next one is unsecured debenture लेकिन company का इसी का एक opposite version होता है कि asset debenture जिसके पीछे कोई भी particular assets as a security नहीं होता है these are known as unsecured debenture और unsecured debenture को हम next debenture के नाम से भी जानते हैं क्योंकि यहां पर आपको कोई भी security नहीं मिलती है basically जो बड़ी बड़ी reputed company है जो केवल अपने name and fame से ही company बाहर से जो है debenture issue कर लेती है तो लोग उसके नाम से ट्रस्ट करते हैं जैसे कर टाटा ने कहा कि भाई मुझे उपन नहीं कहा कि पब्लिक से कई था खली भी बोलते ना कि मुझे पब्लिक चाहता हूं कि पब्लिक मुझे सब लोग 100-100 रुपए दे मैं एक मेने के पास पैसे डॉटा दूंगा तो पब्लिक आख बंद कर क्यों सेक्रोड या नाइक डिवेंचर होता है सेकेंड टाइप इस फॉर्म दा पॉइंट अब यॉप टैन्यूर टैनूर का मतलब टाइम के अक्रोडिंग पिरेड आफ टाइम ठीक है अगर हम पिरेड टाइम की बात करते हैं एन की रिडिप्शन की बात करते हैं मैंने अभी पह डिवेंचर कहते हैं वाट डिवेंचर दोज़ डिवेंचर बिच आर रीपेवल ओन दा एक्सपारी ऑफ दा स्पेसिक प्रेड वो डिवेंचर होता है जिसमें किलियली यह बताया जाता है कि एक पाइटिक्लर टाइम के बाद आपके डिवेंचर के अमाउंट को बापस कर दिया जाएगा एक इक स्पेसिक टाइप फिक्स होता है कि इतने टाइम के बाद दस साल के बाद पंद्रा साल के बाद एमाउंट ऑफ डिवेंचर विल वी रिटेंड लेकिन अगर इस तरह का कोई भी स्पेस्पिक टाइपके डिवेंचर में में एन फीन्स से नहीं नहीं repayment के लिए कोई भी time mention नहीं करती है हो सकता है जब तक company रहे तब company कोई वो पैसा रहे हो सकता है time particular time की वाद company उसको बापस कर दे लेकिन डिवेंचर के contact में time mention नहीं होता है so इसको irredeable डिवेंचर के नाम से जाना जाता है next one is according to the convertibility convert घ्याय बलना कुछ डिवेंचर को दूसरे पैसे वापस क्या दूंए आपको मुझे पैसे वापस नहीं काम करते हैं आपके share को हम share में convert कर देते हैं जो चाता है convert करेंगा जो नहीं चाता नहीं करेंगा लेकिन अगर यह option है कि डेवैंचर को share में convert किया जा सकता है तो उनको convertible divinture के नाम से जानते हैं लेकिन कुछ divinture ऐसे भी होते हैं those cannot be converted into shares जिनको share में convert नहीं किया जा सकता है उसको हम non convertible divinture के नाम से जानते हैं next one is from coupon rate point of view coupon rate point of view मतलब according to the rate of interest जैसा कि मैंने बताया सुरुआत में divinture की सबसे वड़ी खासियत है divinture के लिए rate of interest का पहले से fix होना जरूरी है जा fix होता है कभी कभी नहीं भी होता है तो SMS के दो टाइप से specific coupon rate divinture और zero coupon rate divinture जब company divinture issue करती है अगा issue वीदा specific rate of interest उसमें clearly rate of interest mention किया जाता है कि इतनी rate of interest का divinture है तो उसको हम specific coupon rate divinture बोलते हैं क्योंकि हमारे पास already एक fix जो है rate of interest दिया जाता है लेकिन कुछ divinture ऐसे भी होते हैं which do not carry a specific rate जिसमें को भी rate of interest mention नहीं होता है company अपने मन मताबिक interest बाद में pay करती इंटरेस तो पे करना ही है लेकि rate of interest fix नहीं होता है कभी कम भी हो सकता है कभी जाधा भी हो सकता है कभी बहुत कम हो सकता है कभी बहुत जाधा हो सकता है according to company policy तो अगर rate fix है तो वह बोलते हैं specific coupon rate divinture अगा नहीं हैं तोleased जीरो कुपनरे डिवेंचर के नाम से जाना जाता है next time is from the viewpoint of registration registration के accounting अब registration के accounting दो तरीका होता है एक है registered अदूसरा होता है bearer registered डिवेंचर वो डिवेंचर होते हैं जो किसी particular person के name पे डिवेंचर holder के name पे उसको registered किया जाता है अलाउट किया जाता है एनकि ऐसे डिवेंचर होते हैं जिसके content में डिवेंचर holder का name, address and particular holding of the डिवेंचर सब कुछ लिखा रहता है उसको हम registered डिवेंचर कहते हैं मतलब वो डिवेंचर किसी दूसरे बंदे ने ले लिया है तो उसको कोई फाइदा नहीं होगा जब तक वो अपने नाम से इसको registered नहीं करा लेता है ऐसे डिवेंचर शेक्योड होते हैं उस बंदे के लिए जो उसको purchase कर रहा है जैसे check होता है आप अगर check में एक लाग रुपाय किसी को payment कर रहे हैं payment लिखने के बाद आप check में क्या करते हैं जिस पर कोई भी name बगरा include नहीं होता है जिसके पास वो contact होगा डिवेंचर उसी का होगा जिसको हम वियर डिवेंचर के नाम से जानते हैं यहाँ पर किसी भी तेरे का name, address, mention में होता है मतलब जिसके पास डिवेंचर होगा उसी का वो बन जाएगा इस बंदे को डिवेंचर दिया गया है अगर कोई डिवेंचर बेचता भी है तो जो खरिदता है उसको अपने नाम से उसको company से registered करवाना होगा तभी उसका फाइदा मिलेगा दरवाइज नहीं आप बात ही है issue of डिवेंचर जिस तरह से मैंने बताया था कि share जब issue किया जाता है इसको दो टैप्स issue की according to CVC board CVC guideline according और नॉर्माली भी issue को दो तरह के issue किया जाता है एट पार एट एंड प्रेमियम लेकिन यहां पर जब डिवेंचर की बात करते हैं तो डिवेंचर को हम दो तीन तरह के issue कर सकते हैं इसको बोलते डिवेंचर का इसको बोलते डिवेंचर कर देती है कभी कभी कुछ कंपनी ऐसी होती है जिनको पैसों की जुलत अच्छानक पढ़ जाती है रेपूटेट में नहीं होती है उसकी कुछ डाउन है तो वो लोग discount वे शू कर सकते हैं मतलब यह हुआ कि 100 रुपीज का debenture हुआ तो public को बीच में वो 90 रुपीज की साथ शू कर रही है और 10 रुपीज company जो है फादा दे देती है किसको public को ठीक है तो यह होता है आपका issue of debenture अब issue of debenture एक तो cash होता कि company को क्या चाहिए cash चाहिए लेकिन cash के अलाव भी company debenture issue कर सकती है जब company कहीं से भी कोई assets बगरा purchase करें और उसके बदले में payment ना करके debenture दे देती इसकोल दे consideration other than cash या फिर जब company particular कहीं से loan लेती है लोल लेने की security provide करने के लिए as a collateral security भी debenture issue किया जाता है इसके बारवे मैं सब कुछ example के थूरू बताऊँगा illustration और practical question मैं करके आपको बताऊँगा परशान मत हुए पहले illustration question साले solve करेंगे फिर practical question भी solve कर लेंगे now here is distinction between the shares and debenture जब मैं share की बात कर रहा हूँ debenture की बात कर रहा हूँ तो आपको पता होना चाहिए दोनों में basic difference क्या है क्योंकि exam में दोनों की बीच में difference अब से पूछा जाता है जब difference की बात करते हैं सबसे पहला difference आता है ownership के accounting according to the ownership share represent ownership ownership of the company जो share होता है company के ownership होता है जो share holders होते है they are the real owner of the company वो company के मालिक बन जाते हैं उतने जितने उसके बात share होते हैं जबकि debenture is only acknowledgement of debt जबकि debenture केवल और केवल as a type of loan होता है उसका company के ऊपर कोई भी right नहीं होता है कोई भी ownership उसके बात नहीं होती है वो as a lender होता है कि वो किवल loan देने वाला होता है return बदले में क्या मिलता है जब हम बात करते है return on shares is known as dividend share के return के बदले में dividend दिया जाता है dividend is a part of profit जबकि debenture के return में दिया जाता है interest और dividend fixed नहीं होता है जबकि rate of interest already fixed होता है दूसरी बात यह हुआ जब company को profit होगा तभी dividend दिया जाता है जबकि interest profit हो या ना हो कोई फरक नहीं पड़ता है अगर interest fixed है तो fixed rate of interest आपको देना पड़ेगा तो पड़ेगा हर हाल में आप interest को deny नहीं कर सकते जबकि company dividend को अपने इसाफ से deny कर सकती है next repayment normally the amount of shares is not returned normally जब तक business है जब तक company है अगर आपने share purchase किया है आपके पैसे को company return नहीं करती है जबकि diventure के payment repayment का time fix हो जाता एक particular time के बाद company अपने diventure का amount diventure holder को return कर देती है मतलब share amount of share not returnable जबकि amount of diventure are returnable next voting rights सबसे important यहाँ पर है shareholder company के real होना होती है so they enjoy voting rights उनकी पास company का voting right होता है लेकिन diventure holder के वाल और के वाल एक lender होता है जिनके पास कोई भी voting right नहीं होता है they do not normally enjoy the voting rights अगर diventure को convert किया जाता है shares में तब उनको वो right मिल सबता है लेकिन वो convertible diventure होना चाहिए security shares are not secured by any charge सबसे important यह देहन में रखना है कि आप share तो खरिद रहे हो यह आपका risk है share risk होता है यह इसके पीछे कोई भी यह नहीं कह सकते मैं share खरिद रहा हूँ company की डूमने पर मुझे पैसा बापस मिलना है तो नहीं मिलेगा क्योंकि share को कोई भी security नहीं दी जाती है but in other sense the debentures are secured by a proper security or assets of the company जबकि debenture को proper security दी जाती है company की थूमने देवेंचर का पैसा दूबेगा तो आपको पैसा कुछ ना कुछ मिलेगा convertible shares cannot be converted into debentures share को debenture में convert नहीं किया जा सकता but other hand debenture को share में converted किया जा सकता है तो यह रहा आपका debenture share debenture के difference, type of debenture, issue of debenture and also the meaning of debenture इसके जश्ट बात वाले वीडियो में हम जो है illustration question solve करना शुरू करेंगे आपकी बुक में solution भी दे रखाओगा मैं आपको explain करूँगा तक तक लिए अब ध्यान में यह रखना है कि ncid solution आपको कहां मिलता है जितने भी ncid book है जोगी content में सब ncid book के अकड़िए आपको बता रहा हूँ ncid book का content आपको केवल एक ही channel पे मिलेगा the economist group that is the king of ncid solution ओके तो share करिए अपने के दोस्तों के वीच्पे जो भी ncid book को प्रिफेर करते हैं क्योंकि ncid book का solution केवल और केवल आपको यहां मिलेगा वो भी केवल और प्रैक्टिकल कोश्चन नहीं यहां पर आपको थेओरी भी मिलेगा आपको यहां पर illustration भी मिलेगा साथ साथ आपको यह वर प्रैक्टिकल भी मिलेगा और सब कुछ होने के बाद लास्ट में आपको sample paper भी मैं provide करूँगा free of cost तब तक लिए thank you and bye